आपके पास realme का कोई सा भी डिवाइस है तो यहाँ पे आप न्यू वर्जन में software update kaise कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सेटिंग पे जाना है और स्क्रॉल करेंगे तो अबाउट डिवाइस पे अगर मैं जाके आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आपको ना नए वाले फ़ोन में इस टाइप से ऑप्शन मिलेगा। पहले आप इंटरनेट से फ़ोन कनेक्ट कर लेंगे, ठीक है, और फ़ोन को 50% चार्ज रखेंगे, 50% से ऊपर ही रखना है। realme UI पे आप क्लिक कर लेंगे, ठीक है।
सिस्टम पे होगा नीचे।
इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे ना एंड्रॉयड वर्जन 13 है। realme UI पे आपको क्लिक कर लेना है। आपको नया अपडेट मिल रखा है realme UI 5.0 Android 14 के साथ, और फ़िलहाल मेरे फ़ोन में 4.0 है, ठीक है। यहाँ पे आपको 5.0 एंड्रॉयड 14 के साथ मिल चुका है। टोटल जो लेंथ है ना 5.82 जी बी है, मतलब अप्रॉक्स छः जी बी के आसपास स्पेस लगेगा इसमें। स्टोरेज है तो अपडेट कर लेंगे, अदरवाइज स्टोरेज थोड़ा सा खाली कर लेंगे। और इसमें आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं।
हिंदी भारत।
अबाउट this version पे जाके ना ये सारी चीज़ें आप पढ़ लेंगे कि इस वर्जन के साथ आपको क्या-क्या चीज़ें मिल जाएंगी अपडेट होके।
उठा के ऊपर रख दे।
डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक कर लेंगे। जब तक ये डाउनलोड हो रहा है आपको वेट करना है, कोई भी बटन नहीं छेड़ना है, ठीक है।
फाइल रहेगा एफ एम अनइंस्टॉल होगा कि नहीं नहीं होगा।
जिसको
तो यहाँ पे आपकी 99% डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुकी है, बस 2 मिनट आप वेट कर लेंगे।
नहीं होगा।
तो यहाँ पे आपको इंस्टॉल now का ऑप्शन आप देखने को मिल जाएगा। इंस्टॉल now पे क्लिक कर लेंगे। ये वेरीफाई हो रहा है, वेट कर लेंगे। फ़ोन आपका स्विच ऑफ होके अपने आप ऑन होगा, आप वेट कर लेंगे, कोई बटन आपको नहीं छेड़ना है और ना ही खुद से स्टार्ट करना है।
यार काम करो।
फ़ोन आपका यहाँ पे ऑन हो चुका है, लॉक एंटर कर देंगे, वेट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप जाएंगे और ये इस टाइप से आपको शो होगा। अबाउट डिवाइस पे जाके आप देखेंगे कि realme UI 5.0 आपको मिल चुका है एंड्रॉयड 14 के साथ, और यहाँ पे एंड्रॉयड 14 वर्जन है। तो इस टाइप से आप अपने सिस्टम को अपडेट कर लेंगे या फ़ोन को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।